क्लास में क्या करेंगे, पहले डेप्रिसिएशन का एक सिंपल क्वेश्चन, सबसे इजीएस्ट क्वेश्चन से शुरुआत करेंगे, ताकि धीरे धीरे करके लेवल अगर कम होगा तो धीरे धीरे करके आगे बढ़ेंगे। वन बाय वन पहले हम क्लास में एक एक करके सिंपल पहले एकदम जर्नल एंट्री से शुरू करेंगे, फिर इसके बाद इसका लेजर अकाउंट बनाएंगे एक मशीन का, फिर एक मशीन के बाद हम एक ही मशीन खरीदेंगे, ऐसा तो नहीं हो सकता ना, फिर मल्टीपल मशीन भी खरीदा जा सकता है, दो खरीदेंगे, तीन खरीदेंगे, फिर धीरे धीरे करके जब हम आगे जाएंगे तो तीन खरीदे तो उसमें एक बेच भी सकते हैं हम लोग। तो इस टाइप का क्वेश्चन धीरे धीरे करके हम लोग क्लास में पहले एक एक करके प्रैक्टिस करेंगे, उसके बाद आप बुक पे जाइएगा, उसके बाद सॉल्व कीजिएगा। फिलहाल डेप्रिसिएशन का जब क्वेश्चन शुरू करोगे तो सारा क्वेश्चन पहले हम एक एक करके क्लास में एक एक करके पहले उसको प्रैक्टिस करेंगे खुद यहाँ पे। अभी कुछ दिनों तक आपका कोई भी होमवर्क नहीं होगा, पहले डायरेक्टली हम रोज एक एक करके क्वेश्चन, हर तरह का क्वेश्चन पहले हम एक एक करके पहले सॉल्व करेंगे। ऑलमोस्ट जिस दिन यहाँ पर फिक्स मेथड खत्म हो गया उस दिन आपको सारा क्वेश्चन फिक्स मेथड का जितना भी क्वेश्चन होगा उस सब आपको होमवर्क दे देंगे, बनाते रहिएगा बैठ करके, मेरा कोई काम नहीं होगा उस टाइम में। ऐसा नहीं कि दिमाग बिठा लीजिएगा कि बुक से क्वेश्चन नहीं हो रहा, क्योंकि देखो ये चैप्टर थोड़ा अलग है, कोई भी क्वेश्चन ऐसा नहीं हुआ कि हम बुक पे नहीं आए, थ्योरी पढ़ाए और बुक से क्वेश्चन उठाए। लेकिन ये ऐसा चैप्टर है कि जहां हम थ्योरी पढ़ा दिए, समझा दिए, अब इसके बाद अगर आप किताब पे आते हो तो तकलीफ तुम्हारा बढ़ जाएगा, क्योंकि क्वेश्चन तुमको समझ ही नहीं आएगा कि बोल क्या रहा है। क्योंकि इसमें ना इजी टू टिपिकल्ट ये वाला जो स्टेप फॉलो होता है बुक में, ये चीज फॉलो नहीं होता। और दूसरा चीज है प्रैक्टिस का चैप्टर है तो आपसे हो नहीं पाएगा, फिर आप कहेंगे कि चैप्टर बहुत भारी है, नहीं बनता है। अभी तक किसी को दिक्कत लगा है इतना पढ़ने में? <clears throat> किसी का दिक्कत है? डेप्रिसिएशन किसे कहते हैं, हो गया। डेप्रिसिएशन का दो मेथड होता है, फिक्स और डिमिनिशिंग। फिक्स का बहुत सारा नाम होता है, डिमिनिशिंग का बहुत सारा नाम होता है, हम सारा नाम आपको लिखवा चुके हैं, ये हो गया है। इसके बाद नेक्स्ट क्लास में हम लोग क्या देखें, डेप्रिसिएशन का जनरल एंट्री क्या होता है और डेप्रिसिएशन कैलकुलेट कैसे करना होता है, इसका कुछ फॉर्मूला हो गया था यहाँ तक। अब आज वाले क्लास में हम सबसे पहले एक सिंपल क्वेश्चन लिए डेप्रिसिएशन का, और इससे हम बनाएंगे जर्नल एंट्री भी, और इसी क्वेश्चन से हम लोग क्या तैयार करेंगे, लेजर अकाउंट तैयार करेंगे। देखिए क्वेश्चन पहले समझना, क्वेश्चन क्या कहता है आपसे। करा 1 जनवरी 2018 को एक मशीन खरीदा गया, कितने का?
एक लाख।
एक लाख रुपया का एक मशीन खरीदे। इस मशीन पर कंपनी ने यह डिसाइड किया कि डेप्रिसिएशन लगा देना है, कितना परसेंट? 10% डेप्रिसिएशन लगाना है, और मेथड रख दिया कि कौन सा मेथड लगाओगे, फिक्स मेथड। जहां अंडरलाइन लग रहा है वहां पे थोड़ा फोकस कीजिएगा।
जनवरी 2018 को खरीदे मशीन एक लाख का, डेप्रिसिएशन चार्ज करना है 10%, मेथड लगेगा कौन सा? फिक्स। और कब लगेगा? तो कह दिया 31 दिसंबर को हर साल लगेगा, मतलब फाइनेंशियल ईयर है कि कैलेंडर ईयर है? तो कैलेंडर ईयर को अकाउंट क्लोज कर रहे हो। कहता है pass journal entry for 3 years, 3 साल का एंट्री पास करो और 3 साल का prepare machine account for 3 years also, और साथ ही साथ 3 साल का मशीन अकाउंट भी आपको बनाना है, मतलब दो दो चीज हमको तैयार करना है। तो सबसे पहले तो हम जर्नल एंट्री का कॉलम तैयार करेंगे। अगर जर्नल बनाने बोला है तो पहले तो ऑब्वियसली जर्नल एंट्री का क्या करोगे, कॉलम तैयार करोगे, जैसे हम जर्नल में तैयार करते थे बिल्कुल वैसे ही। ऊपर हम लिखेंगे यहां पर जर्नल एंट्री, पहले देख लीजिए उसके बाद आप बनाइएगा। हाँ, जर्नल का पूरा प्रॉपर कॉलम, ये रुपीस कौन सा डेबिट, ये रुपीस कौन सा क्रेडिट, इसको लिखते थे हम लोग पार्टिकुलर्स, और ये वाला कॉलम होता था डेट का। आपकी खुशी हो तो क्लास 11 तक इसमें हम लोग एलएफ का कॉलम पोस्ट कर सकते थे, कर दिए। अब सबसे पहले ट्रांजैक्शन याद कीजिए, इस क्वेश्चन को पढ़कर हम ट्रांजैक्शन क्या किए। सबसे पहले क्वेश्चन शुरुआत किया तो आपसे क्या बोला, 1 जनवरी 2018 को एक मशीन हम क्या किए, परचेज किए, कितने का, 1 लाख का, फुल स्टॉप। तो पहले अब यहां का एंट्री पास करेंगे। बोला 1 जनवरी 2018, तो हम डेट में गए लिखे 1 जनवरी 2018। क्या खरीदे, मशीन। क्या आपसे बोला कि उधार खरीदे? क्या आपसे किसी पार्टी का नाम दिया कि किससे उधार खरीदे? जब कुछ भी नहीं कहता तो कैसे खरीदे होंगे, कैश में खरीदे होंगे ना। तो पहला एंट्री हमारा हो जाएगा कि हम मशीन खरीदे, कैसे खरीदे, कैश में, होगा ना। तो जरा सोचिए एंट्री क्या हुआ होगा, मशीन खरीदे तो मशीन हमारे पास आया होगा, आया होगा तो डेबिट करोगे, डेबिट what comes in. और क्या चला गया, कैश चला गया, क्रेडिट करोगे, वॉज गोज आउट। तो हमारा पहला एंट्री हो गया मशीनरी अकाउंट डेबिट, क्योंकि हमारे पास मशीन आया, चला क्या गया तो कैश, तो कैश अकाउंट हो गया क्रेडिट। कितने का खरीदे थे? तो डेबिट के सामने डेबिट के कॉलम में एक लाख, क्रेडिट के सामने क्रेडिट वाले कॉलम में एक लाख हो गया। नरेशन आप मेंशन करोगे बीइंग मशीन परचेज या बीइंग परचेज ऑफ मशीन, जो भी आप लिखना चाहो लिख सकते हो, उसमें दिक्कत नहीं है। एक तो हो गया। देखिए जैसे ही हम मशीन खरीद लिए, मशीन खरीदने के बाद जिस मशीन को हम खरीदे थे उसको हम क्या किए होंगे, यूज किए होंगे पूरा साल। क्या बीच में कोई ट्रांजैक्शन हुआ? तो मशीन खरीद लिए एक तारीख को और पूरा साल हम पहले मशीन को इस्तेमाल किए। यूज करने के बाद एंड ऑफ the year, साल के आखिरी दिन आपको सिखाए थे कि क्या लगता है अब डेप्रिसिएशन चार्ज होगा। सीधे हम आ जाएँगे, साल का आखिरी दिन कब होता है, 31 दिसंबर 18 है, तो ऑब्वियसली यहाँ क्या रहेगा, 18 ही रहेगा। तो 31 दिसंबर को जब आप डेप्रिसिएशन चार्ज किए तो डेप्रिसिएशन का एंट्री डेप्रिसिएशन अकाउंट डेबिट करोगे और टू में क्या हो जाएगा, डेप्रिसिएशन के बदले यहाँ पे मशीनरी अकाउंट होगा ना। क्यों एंट्री हुआ? डेप्रिसिएशन नॉमिनल अकाउंट होता है, लॉस होता तो डेबिट, इनकम होता तो क्रेडिट। अब आप ही बोलिए, असेट का दाम घट गया, इसी को बोलता है डेप्रिसिएशन। तो घटने से आपको एक्सपेंसेस लॉस हुआ कि इनकम हो गया? तो लॉस होता तो डेबिट करते हैं, और असेट का वैल्यू बढ़ जाता तो डेबिट करते, घट जाता तो क्रेडिट करते। तो डेप्रिसिएशन लगने से असेट्स का दाम घटा कि बढ़ा? घट गया, इसलिए मशीन को क्या कर दिए, क्रेडिट। अब देखो असेट्स का कॉस्ट कितना था, एक लाख। डेप्रिसिएशन कितना लगाने बोला था, दस परसेंट, टेन परसेंट। मेथड कौन सा था, फिक्स। तो एक लाख का दस परसेंट, इसका मतलब कि डेप्रिसिएशन यहाँ पर हो जाएगा कितना, दस हजार। डेबिट के सामने डेबिट के कॉलम में, क्रेडिट वाले में क्रेडिट, खत्म हो गया। इसके बाद इसका नरेशन आप यहाँ मेंशन कर लोगे, बीइंग डेप्रिसिएशन चार्ज। ऑलरेडी हम पढ़ चुके हैं यहाँ depreciation charge at the rate ten percent. तो ये मेरा दूसरा एंट्री क्लोज हो गया। थर्ड वाली एंट्री में जाओगे उसी कॉलम को कंटिन्यू रखेंगे। थर्ड वाले में आपको क्या बोले थे कि जो डेप्रिसिएशन अभी हम चार्ज किए उसी डेप्रिसिएशन को उठाकर ट्रांसफर कर दिया जाता है प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में। तो प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में ट्रांसफर कर दोगे उसी डेप्रिसिएशन को, तो हम एंट्री पास करते थे profit and loss account debit और टू डेप्रिसिएशन अकाउंट। डेट कौन सा होगा? जो जिस डेट में डेप्रिसिएशन चार्ज होगा उसी डेट में इसको प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में भी ट्रांसफर करना, दोनों का डेट अलग नहीं होगा। तो यहाँ पे भी आप डालोगे 31 दिसंबर 2018। अमाउंट कौन सा होगा? तो जो आप डेप्रिसिएशन चार्ज किए थे अमाउंट भी क्या होगा, वही होगा। यहाँ आप नरेशन मेंशन करोगे being amount of depreciation transfer to profit and loss account, हो जाएगा इतना। ट्रांसफर कर दिए और इस अकाउंट को हम क्लोज कर दिए। देखिए ये जो एंट्री आप पास किए ना, ये कितने साल का हुआ? एक साल का हुआ, ध्यान रखिएगा। यानी मशीन खरीदे, यूज किए पूरा साल, साल का अंत आया, डेप्रिसिएशन लग गया, और इसी डेप्रिसिएशन को उठाकर हम ट्रांसफर कहां कर दिए? प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में। ये तीन एंट्री कितने साल का हुआ? एक साल का हुआ। अभी आपको एंट्री कितने साल के लिए बोला है? तीन साल का बनाने के लिए बोला। तो अब हम अगले साल आ गए। तो आप ही सोचिए, पिछला साल मेरा एंट्री कौन सा था? जनवरी 2018। अब हम कौन से में आएंगे? 2019 में आएंगे। देखिए जब हम 1 जनवरी 2018 को मशीन खरीदे थे तो लिखे machine account debit to cash. क्या 2019 जब आया तो क्या हम फिर मशीन खरीदे, दोबारा खरीदे? नहीं। तो फर्स्ट ईयर में ये एंट्री होगा, लेकिन सेकंड ईयर में ये एंट्री पास नहीं होगा। क्यों? क्योंकि हम एक बार मशीन खरीदते हैं, एक बार असेट्स खरीदते हैं, और अगले साल जब तक कोई दूसरा मशीन ना खरीदा जाए तब तक हम उस पुराने वाले मशीन को या असेट्स को हम सिर्फ क्या करते हैं, यूज करते हैं। ये ना काम होता है। क्या डेप्रिसिएशन का मतलब ये होता है कि हर साल असेट्स खरीदो और हर साल उसको यूज कर लो? हम असेट्स एक बार खरीदते हैं, जरूरत पड़ा तो दोबारा खरीदेंगे, लेकिन यूज तो हम उसको 2 3 4 5 10 साल का करेंगे। देखिए जब नेक्स्ट ईयर में जाओगे 2011, 2019 में, तो जो मशीन अभी हम खरीदे थे दोबारा से ये एंट्री पास नहीं करना, क्योंकि दोबारा हम इस असेट्स को खरीद नहीं रहे, तो दोबारा नहीं लिखना है। लेकिन जो मशीन हम खरीदे थे पिछले साल उसको यूज किए होंगे फिर से, और जब यूज किए होंगे तो डेप्रिसिएशन लगा था ना पिछले बार, तो यही डेप्रिसिएशन क्या हो जाएगा, अब फिर से लग जाएगा। तो आप क्या करोगे नेक्स्ट ईयर में, सेम एंट्री पास करोगे। क्या? डेप्रिसिएशन अकाउंट डेबिट और टू मशीनरी अकाउंट। कितना अमाउंट पोस्ट करेंगे? दस हजार। कहां से आया दस हजार? डेप्रिसिएशन का कौन सा मेथड है? फिक्स मेथड है ना। तो एक बार जो डेप्रिसिएशन चार्ज कर दिए, सेकेंड ईयर भी वही रहेगा, थर्ड ईयर भी वही रहेगा, फोर्थ फिफ्थ सिक्स भी क्या हो जाएगा, वही रहे, क्योंकि मेथड कौन सा यूज कर रहे हो, फिक्स मेथड। तो फिक्स मेथड में एक बार जो निकाल लिया हर साल वही रहना है। यहां पर नरेशन मेंशन कर दीजिएगा, वही सेम। डेट कौन सा होगा, तो यहां था 31 दिसंबर 2018, तो अब क्या हो जाएगा, 31 दिसंबर 2019 हो गया। इसके बाद इसी डेप्रिसिएशन को उठा के ट्रांसफर कहां करोगे, प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में। तो अब एंट्री आप पास करिएगा, फिर से profit and loss account debit करोगे और to sorry sorry depreciation account, और फिर यहां पर नरेशन मेंशन कर दोगे। कितने साल का एंट्री पास हुआ, थर्टी फर्स्ट दिसंबर 2019, दो साल हो गया ना। सेम जैसे ही थर्ड ईयर में जाओगे, दो साल हुआ, थर्ड ईयर में जैसे जाइएगा यही दो एंट्री आपको क्या करना होगा, फिर से पास करना पड़ेगा, क्योंकि हम मशीन तो दोबारा खरीदे नहीं, तो इसी एंट्री को उठा करके फिर से पोस्ट करोगे। तो जब हम थर्ड ईयर में गए तो हम फिर से लिखेंगे depreciation account debit to machinery account, और दूसरा entry profit and loss account debit to depreciation account. Amount same, चूंकि फिक्स मेथड है तो फर्स्ट ईयर हो, सेकेंड ईयर हो, थर्ड ईयर हो, अमाउंट ऑफ डेप्रिसिएशन इक्वल होना है, तो ये इक्वल ही है, चेंज तो कर नहीं सकते। यहाँ पे आप नरेशन मेंशन कर दीजिएगा और यहाँ पे डेट हो जाएगा आपका थर्टी फर्स्ट दिसंबर 2020, है ना, थर्टी फर्स्ट दिसंबर 2020, खत्म हो गया।
कितने साल का जर्नल एंट्री पास किया हम लोग? कोई दिक्कत हुआ? यानी हम क्या सीखे इस क्वेश्चन में कि फर्स्ट ईयर में हम कितना एंट्री पास करेंगे? तो फर्स्ट ईयर में हम तीन एंट्री पास करेंगे, मशीन खरीदने का, डेप्रिसिएशन लगाने का, और इस डेप्रिसिएशन को ट्रांसफर कहाँ करना होगा? प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में ट्रांसफर करने का। तीन एंट्री हुआ। फर्स्ट ईयर के बाद second year, third year, four year हम हर साल क्या करेंगे? ये डेप्रिसिएशन लगाएंगे, पीएल अकाउंट में ट्रांसफर कर देंगे, फिर डेप्रिसिएशन लगाएंगे, पीएल अकाउंट में ट्रांसफर कर देंगे। डेट सिर्फ क्या होगा, तो 18 था तो 19 हो जाएगा, 19 है तो 20 हो जाएगा। हम एक एक करके आगे बढ़ते चले जाएंगे, लेकिन जैसे डेट आप देख रहे हो बिल्कुल वैसे रहेगा, उसमें कोई चेंजेस नहीं, बस डेट खाली बदलते जाओ, एंट्री पास वही करना है। इस तरह से आप क्या बना सकते हो, जर्नल, इसको बोलते हैं जर्नल बनाना। किसी को दिक्कत है? अच्छा, इसी जर्नल को हमको लेजर में भी कन्वर्ट करना होगा, मतलब ये तो हो गया जर्नल, और सेम जर्नल एंट्री को चेंज किसमें करना पड़ेगा, अब लेजर में चेंज करना है, तो उसको भी थोड़ा देख लो। अगर हम जर्नल को लेजर में चेंज करेंगे, देखो ध्यान रखना कि जब हम लेजर अकाउंट बनाते हैं ना, तो जैसे स्टार्टिंग का चैप्टर में हम क्या करते थे कि जितना जर्नल बनाते थे लेजर हम क्या करते थे, सबका पोस्ट करते थे। इस चैप्टर में आपको क्या करना पड़ेगा कि पहले तो आप असेट्स का अकाउंट बना सकते हो, पहले आपको असेट्स का अकाउंट बनाना पड़ेगा। दूसरा आपको डेप्रिसिएशन अकाउंट बनाना पड़ सकता है। ऐसा नहीं कि हमको हर चीज का लेजर बना दो, जितना है सबका लेजर बना दो, ऐसा नहीं करना पड़ता है। जब आप लेजर बनाओगे तो जरा सोचिए कि लेजर अकाउंट में हमको क्या-क्या चीज पोस्टिंग करना पड़ सकता है, उन चीजों को थोड़ा सा देख के चलो कि हमको क्या पोस्ट करना पड़ेगा। देखिए तो मशीन अकाउंट बनाओगे अगर, सपोज करो, लेजर तो बनाना जानते हैं ना अब, अगर मशीन अकाउंट बनाने बोल दे मेरे से, बोला सिर्फ मशीन अकाउंट बनाओ, सपोज करो बोला सिर्फ मशीन अकाउंट बनाइए 3 साल का बस, तो मशीन अकाउंट बनाओगे तो मशीन अकाउंट में जाके इसका उल्टा क्या लिखा हुआ है, तो टू कैश लिख सकते हैं। तो मशीन अकाउंट बनाएंगे तो लिख दीजिएगा टू कैश। फिर देखो यहां मशीन है ना, तो मशीन अकाउंट बनाओगे तो मशीन अकाउंट में जाके इसका उल्टा क्या लिखा हुआ है, बाई डेप्रिसिएशन, तो लिख सकते हैं बाई डेप्रिसिएशन। यानी मशीन अकाउंट बनाओगे तो फर्स्ट ईयर में, मशीन अकाउंट बनाओगे तो फर्स्ट ईयर में आपको याद रखना है कि मशीन अकाउंट बनाएंगे तो लिखेंगे टू कैश 1 लाख और बाई डेप्रिसिएशन 10,000।
क्या मशीन अकाउंट में कुछ और करोगे क्या फ़र्स्ट ईयर में? देखो दो हज़ार अठारह का एंट्री ना, क्या यहाँ मशीन दिख रहा है आपको? जब मशीन अकाउंट में नहीं है, जर्नल में नहीं है, तो लेजर में भी पोस्ट नहीं होगा। इसका मतलब कि अगर हम मशीन अकाउंट बनाने गए, तो अगर आप मशीन अकाउंट बना रहे हो, इसका लेजर अगर हम बनाएँगे, कितने साल का आपको बोला? तो लेजर भी जरा देख लीजिए कि तीन साल का लेजर अकाउंट हम कैसे तैयार करें। एक मशीन अकाउंट का कॉलम बना लिया, इस पे पहले हम लिखते हैं डेट, पार्टिकुलर्स, अमाउंट, ये वाला जेएफ होता है। अगेन यही चीज रिपीट होगा, डेट, पार्टिकुलर्स, जेएफ, अमाउंट, ये वाला होता है क्रेडिट साइड, ये वाला होता है डेबिट, ठीक है ना। देखिए तो पहला एंट्री हम क्या पास किए थे, machine account debit to cash. तो मशीन अकाउंट बनाओगे तो क्या लिखोगे, टू कैश। तो हम इस साइड में कुछ भी लिखते हैं तो क्या करते हैं, तो यहां लिखिएगा टू कैश। डेट हो जाएगा यहाँ पे फर्स्ट जनवरी 2018 लिख दिए। दूसरा क्या बोले थे, मशीन अकाउंट बनाओगे तो क्या लिखना होगा, बाई डेप्रिसिएशन। तो यहां लिखोगे बाई डेप्रिसिएशन अकाउंट, यहां अमाउंट कितना हो जाएगा दस हजार, और डेट हो जाएगा इकतीस दिसंबर 2018, और यहाँ पे अमाउंट हो जाएगा आपका एक लाख। क्या और कुछ पोस्टिंग था? थर्ड वाला एंट्री क्या था, PL account debit to depreciation. तो ना हम पीएल बना रहे हैं ना हम डेप्रिसिएशन बना रहे हैं, तो उस थर्ड वाली एंट्री का इस अकाउंट से तो कोई मतलब नहीं था, जहां मशीन रहेगा वहीं ना पोस्ट करोगे। अब देखिए एक साल हो गया खत्म, फर्स्ट ईयर क्लोज। अब आप क्या करोगे, इस लेजर अकाउंट को इस तरह से क्लोज करोगे। एक लाख था जनवरी में, पूरा साल यूज किए, उसका दाम कम हो गया, डेप्रिसिएशन लग गया कितना, तो एक लाख का था दस हजार अगर डेप्रिशिएट कर गया, वन लाख का था टेन थाउजेंड रुपीज अगर डेप्रिशिएट कर गया, तो डेप्रिसिएशन करने के बाद साल के अंत में रहे कितने का गया होगा, ठीक है ना, नाइन्टी थाउजेंड। तो एक लाख में दस हजार घटा दीजिएगा, एक लाख में दस हजार घटा दिए, जो बच गया, तो जो बचा हुआ पैसा है उसको क्या कहते हो, बाई बैलेंस सीडी। ये हो गया सीडी। सीडी का डेट कौन सा होगा, सेम इकतीस दिसंबर 2018। इसी सीडी को इधर ट्रांसफर करोगे तो हो जाएगा यहाँ पे टू बैलेंस बीडी, अमाउंट हो गया नाइन्टी थाउजेंड हो गया। इधर इक्वल कर देना, किसी का दिक्कत है कुछ समझ में आ रहा ना? कितने साल का बना लिया मालिक? ये बन गया आपका एक साल का ट्रांजैक्शन, अभी एक साल बनाया। नेक्स्ट ईयर में हम गए अगले साल, तो देखिए अगले साल क्या हुआ होगा। जब हम फर्स्ट ईयर में खरीदे थे तो लिखे थे टू कैश, तो क्या अगले साल आप फिर खरीद रहे हो? तो इसका मतलब कि अब खरीदे थे तो लिखे थे टू कैश, जब दोबारा जाओगे तो टू कैश तो नहीं हो सकता, तो टू कैश नहीं लिखना है। अच्छा, साल के आखिर में जब हम पूरा साल उसको यूज किए तो लिखे थे बाई डेप्रिसिएशन, तो अगले साल क्या मशीन बेच दिए? अगले साल भी हम उसको यूज किए होंगे, तो हमको कौन सी करना पड़ेगा? बाई डेप्रिसिएशन लिखना पड़ेगा। इसका मतलब कि यहाँ हम क्या लिखेंगे? बाई डेप्रिसिएशन अकाउंट। डेट कौन सा हो जाएगा? थर्टी फर्स्ट दिसंबर 2019 डेट हो गया। अमाउंट कितना लिखोगे? कोई दिक्कत है? अब आप ही सोचिए, नाइन्टी थाउजेंड का था कब? तो फर्स्ट जनवरी 2019 को था, क्योंकि सीडी होता है एंड ऑफ the year और बीडी होता है ठीक इसके एक दिन के बाद, तो दिसंबर 2018 के बाद क्या हो जाएगा? एक जनवरी। अब नब्बे हजार का था, दस हजार हम यूज किए, तो यूज करने के बाद रह कितने का गया? तो माइनस करके जो पैसा बचता है उसको आप क्या लिखते हो? सीडी। सेम इसी डेट में हो जाएगा सीडी। फिर यहाँ पर ई नाइन्टी थाउजेंड जैसे है वैसे लिख दोगे, कोई बात नहीं, काट दो, कोई दिक्कत। फिर यही सीडी इधर आएगा, तो आप यहाँ क्या लिखोगे? टू बैलेंस बीडी, कितना हो जाएगा? अगेन जैसे यहाँ डेप्रिसिएशन चार्ज हुआ, यहाँ डेप्रिसिएशन चार्ज हुआ, वैसे ही इस ईयर में भी यहाँ क्या करोगे? By depreciation account, amount same दस हजार, अस्सी में दस चला गया तो सत्तर हजार, ये जो सत्तर हजार बचेगा उसको क्या कहिएगा? सीडी। और फिर यही सीडी इस साल में आके क्या हो जाएगा? बीडी। तो एक साल, दो साल और तीन साल का अकाउंट बन के तैयार हो गया।
कोई दिक्कत है? तो इस तरह से आप बना सकते हैं जर्नल एंट्री, इस तरह से आप तैयार कर सकते हो लेजर। तो ये जो क्वेश्चन आप देखें, ये depreciation का सबसे सिंपलेस्ट क्वेश्चन था, इजीएस्ट क्वेश्चन था कि हम जस्ट एक मशीन खरीदे, यूज किए, depreciation लगा दिए, बोला जर्नल बनाओ, बोला लेजर बनाओ, बस अगर इतना नॉर्मल क्वेश्चन है तो उसको हम इस तरह से सॉल्व करेंगे।